बेपरवाह जी का महापरोपकार जिसकी तुलना किसी चीज से की नहीं जा सकती, जिसकी बराबरी नहीं हो सकती। अच्छी बात है, अच्छे लोग हैं जो अच्छे कामों को सलाहते हैं, अवार्ड देते हैं, पर जब संत अवार्ड देता है वो दोनों जहान की ताकत बख्श देता है। तो यही शास्त्राम जी महाराज ने इस खाक को करके दिखाया जो आपके सामने है। संत तो अवार्ड सबको ही देता है, लेकिन ऐसा अवार्ड उसी को मिलता है जो भगवान की तरफ से उसके काबिल होता है, जिसे सतगुरु अपने काबिल समझता है। वैसे संत पीर फकीर जो भी अवार्ड, जो भी निशानी कोई देते हैं, उसके पीछे खुशियां होती हैं, उसके पीछे कर्मों का बहुत सारा बन जाना, अच्छे कर्मों का और बुरे कर्मों का खत्म हो जाना छिपा होता है। बाकी इंसान पे निर्भर करता है कि वो उस किस भावना से लेता है। कई लोगों को हमने ये करते देखा, यार तुझे कप मिले मुझे गिलास मिले, तुझे टावल मिला मुझे रजाई मिली, तो वो टावल रजाई भी हो जाता है सिर्फ, उसमें कोई खुशी नहीं रहती। खुशी उसी में होती है जो भी मिल गया, उसका सत्कार, उसकी इज्जत, उसकी श्रद्धा जितनी कोई करता है, वो राम, वो अल्लाह, वो वाहिगुरु, वो ईश्वर उतनी ही खुशियां उसे बख्श देता है। क्योंकि फकीर जब कोई निशानी देते हैं तो उस मालिक के चरणों में लिब लगा के प्रार्थना करके देते हैं कि मालिक जैसी इसकी श्रद्धा हो उससे कई गुना ज्यादा खुशियां देना। अब वो उस पर निर्भर है कि इंसान कैसी श्रद्धा रखता है। संत जो देते हैं खुशी उसी की होती है। कई बार होता है कि लोग अपनी मन मर्जी से कई चीजें कर लेते हैं, उसकी खुशी नहीं होती, क्योंकि वो तो मन मर्जी है। और जब पीर फकीर कोई चीज बख्श दें तो उसका मुकाबला कभी कोई कर ही नहीं सकता। पर बात श्रद्धा की है, बात दृढ़ यकीन की है। सो प्यारी साध संगत जियो, ऐसा ही दिवस कल को मनाया जाएगा। वो खुशियां, वो परमानंद, वो लज्जतें जो सतगुरु मौला ने नाम के द्वारा बख्शी हैं, दया में रहमत के द्वारा बख्शी हैं, वो हासिल कर सकते हो अगर आप सेवा करते हो, अगर आप सुमरन करते हो, तभी वो खुशियां आपको हासिल हो सकती हैं। अन्यथा सेवा सुमरन के बिना परमानंद की प्राप्ति नहीं हो सकती। तो सेवा और सुमरन आप लगातार करते रहिए, चलते बैठ के, काम धंधा करते, लेट के लगातार सुमरन किया करो, सेवा किया करो, उसी से तमाम खुशियां मिलती हैं। जब तक इंसान सेवा नहीं करता, सुमरन नहीं करता, खुशियां उससे दूर रहती हैं।
तो वो खुशियां जिसके लिए दुनिया के लोग जंगलों में, पहाड़ों में, उजाड़ों में घूमते रहते हैं, शाह सतनाम शाह मस्तान जी दाता ने ऐसी खुशियां घर बैठों बैठों को बख्श दी हैं। कितना बढ़िया काम है। आप अपने परिवार में रहिए, बच्चों में रहिए, घर में रहिए, पर साथ में सेवा और सुमरण करते रहिए तो खुशियों की कोई कमी नहीं आती। पर यह हमेशा ख्याल रखिए, चतुर चलाकी जब रूहानियत में लोग करने लगते हैं, जो मालिक के नजदीक होते हैं, जो लगता है दिखने में के नजदीक हैं, या जिन्होंने कभी ना कभी बहुत सेवा की होती है, मालिक उसे एक वार्निंग देता है। उसको कोई समझ के सुधर जाए तो बहुत बढ़िया बात। अगर उस वार्निंग को बाई चांस चलो हो गया होगा, चलो ऐसा ही हुआ, अगर यूं समझ लिया तो समझ लो आप खतरा खाने वाले हैं, क्योंकि वो वार्निंग कोई भी हो सकती है। कहीं से आप गिरे, चोट लगनी थी, बच गए, या आपका कोई बे, बेहद नुकसान हुआ, या कहीं एक्सीडेंट हुआ, या कुछ और, तो वो वार्निंग देने का तरीका उसका अपना निराला है। वो दिखा भी देता है कि मौत हो सकती है, दिखा भी देता है कि कुछ भी हो सकता है, लेकिन वो होने भी नहीं देता, ताकि उसके बच्चे समझ जाएं, सुधर जाएं। फिर भी अगर कोई ना सुधरे तो फिर फिर बहुत बड़े उसके कर्म आने वाले हैं, समझो वो उसको भोगेगा चारपाई पे या कहीं भी। तो यही सच्चाई है, यही हकीकत है। इंसान को समझ लेना चाहिए कुदरत के इशारे को। नियति कुछ ना कुछ इंसान के लिए नियत करती है, और जो नियत हो जाता है उस पर अगर कोई चलता है तो खुशियां हासिल कर पाता है, अपने कर्म कटवा सकता है। सेवा करे, सुमरन करे।